हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है realme 12 Pro Plus, जो कि इस खूबसूरत प्रीमियम वॉच डिजाइन के साथ आता है। इस फोन में आपको out of the box realme UI 5 देखने के लिए मिलता है, जो कि features के साथ भरा हुआ है। आज इस वीडियो में इस फोन का एक full review और 40 से ज्यादा features बताने वाला हूं। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। वैसे इस सुंदर डिजाइन के साथ फ्रंट में आपको एक बहुत ही खूबसूरत डिस्प्ले भी दिया गया है। 6.7 इंचेस का कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले है, दिखने में बेहद सुंदर दिखता है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी है, तो आपको काफी स्मूथ भी फील होगा और ब्राइटनेस के मामले में भी बहुत बढ़िया है। 950 निट्स की ब्राइटनेस है। इवन अगर आप आउटडोर्स में यूज करते हैं तो कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। इस बढ़िया डिस्प्ले को और सुंदर बनाने के लिए realme ने इस फोन में आपको बहुत ही बढ़िया वॉलपेपर्स दिए हैं। अगर आप वॉलपेपर सेक्शन में जाएंगे, यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे जो कि नए हैं। ये जो मिरर वाले हैं ये मुझे स्पेशली काफी अच्छे लगे और यहाँ पर कुछ और भी अच्छे वॉलपेपर्स हैं। बाय डिफॉल्ट इस फोन में आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले बंद करके दिया गया है। सेटिंग्स में वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर इसको आप यहाँ से इनेबल कर पाएंगे। बहुत सारे एओडीज के ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि ओ इमोजी वाला है जो कि मुझे पर्सनली काफी अच्छा लगता है, या फिर बिट इमोजीज या कैनवास अगर आपको अच्छा लगता है वो सब भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और यहाँ पर कुछ नए एओडीज भी आपको मिल जाते हैं, जिसके कार्बन फुटप्रिंट के अंदर ये तीन ऑप्शन हैं और होमलैंड का एक ऑप्शन है जिसके अंदर अगेन आपको तीन ऑप्शंस मिल जाएंगे। और क्योंकि यहाँ पर कर्व डिस्प्ले है तो यहाँ पर आपको एज क्लोक वाले एओडीज भी दिए गए हैं, जो कि कर्व डिस्प्ले के ऊपर साइड के ऊपर थोड़ा दिखते हैं और काफी अच्छे लगते हैं। वॉलपेपर एंड स्टाइल में ही आपको एज लाइटिंग का ऑप्शन भी दे रखा है। अगेन क्योंकि यहाँ पर कर्व डिस्प्ले है तो ये एज लाइटिंग अगर आप यूज करेंगे तो काफी ज्यादा सुंदर दिखता है फोन के ऊपर। यहाँ पर ही आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन चेंज करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा, क्योंकि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है तो किस तरीके का एनिमेशन आपको लगाना है उसके काफी सारे ऑप्शंस हैं। वैसे डिस्प्ले के कलर्स को एनहेंस करने के लिए भी एक बहुत बढ़िया ऑप्शन आपको सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर मिलेगा। अगर आप कोई भी एचडीआर वीडियो प्ले कर रहे हैं यूट्यूब या नेटफ्लिक्स के ऊपर तो ये फीचर आपके फोन की ब्राइटनेस को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है ताकि आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिले। अब यूआई की बात करें, मुझे लगता है realme का यूआई बेस्ट यूआई है। features के मामले में बहुत तगड़े features हैं। वैसे ये phone out of the box realme UI 5.0 के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड 14 के ऊपर बेस्ड है। बहुत ही ज्यादा इंप्रूव्ड लगा मुझे realme ui 4 के मुकाबले में। बहुत स्मूथ एनिमेशंस आपको मिल जाती हैं। हालांकि फोन को जब आप सेटअप करेंगे तो कुछ bloatware, hot apps, hot games वगैरह आपको मिलेगा, जिसको आपको पता है कैसे अनइंस्टॉल करना है, डिसेबल करना है। realme ui के अंदर ये स्मार्ट साइड बार तो आपने पहले भी देखा होगा, लेकिन इसके अंदर अब दो नए ऑप्शंस आपको ये रिसेंट फाइल्स और फाइल डॉक के मिल गए हैं, जिसके अंदर आप कुछ फाइल सेव कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई दूसरा realme का डिवाइस है उसके ऊपर क्लाउड की मदद से वो सिंक भी होता रहता है, तो उस फोन से भी आप एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कोई स्क्रीनशॉट कैप्चर किया, उसको मैं डायरेक्टली यहां से पिक करके इस तरीके से फाइल डॉक में सेव कर सकता हूं। इस साइड बार का वैसे एक और बढ़िया फीचर है कि इससे अगर आप कोई भी ऐप को ओपन करते हैं तो वो डायरेक्टली इस तरीके से फ्लोटिंग विंडो की फॉर्म में ओपन हो जाता है। वैसे फ्लोटिंग विंडो में किसी भी ऐप को ओपन करने के लिए आप इस तरीके से रिसेंट्स में जाके यहाँ से भी उसको ओपन कर सकते हैं। एक नया और सबसे बढ़िया फीचर जो इस फोन में आपको दिया गया है वो है सेटिंग्स के अंदर नोटिफिकेशंस के अंदर स्मार्ट सजेशंस का। अगर आप इसको एनेबल करेंगे दोस्तों तो बहुत सारी चीजों का लाइव स्टेटस आप अपनी लॉक स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने कुछ फूड ऑर्डर किया है स्विगी या जोमेटो से, तो कितने टाइम में आपका फूड आपके पास आ जाएगा वो आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर लाइव स्टेटस में दिखता रहेगा इस फीचर की मदद से। गैलरी ऐप के अंदर भी कुछ मस्त और नए features ऐड कर दिए गए हैं, जैसे कि कटआउट का फीचर। किसी भी फोटो के अंदर अगर आप इस तरीके से लॉन्ग टैप करते हैं तो फोन जो है सब्जेक्ट का एक कटआउट बना देता है, जिसको आप इस तरीके से सेव कर सकते हैं, डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं या फिर कॉपी भी कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो इस तरीके से फाइल डॉक में भी रख सकते हैं। और अब आपको गैलरी के अंदर ही इरेजर का ऑप्शन भी मिल गया है। किसी भी फोटो को ओपन करके अगर आप एडिट के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको इरेजर का ऑप्शन मिल जाएगा। इसका साइज आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं और किसी भी ऑब्जेक्ट को जो आप चाहते हैं आपकी फोटो में ना रहे उसको इस तरीके से सेलेक्ट कर दीजिए और फोन जो है एआई की मदद से उसको आपकी फोटो में से गायब कर देगा। एक और बढ़िया फीचर जिसको आप एक शॉर्टकट बोल सकते हैं, क्योंकि इस फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, वो आपको सेटिंग्स में Special Features के अंदर क्विक लॉन्च का मिल जाएगा। इसको आपको यहाँ से एनेबल करना है और कुछ शॉर्टकट्स यहाँ पर प्लेस कर देने हैं। इसके बाद जब भी आप लॉक स्क्रीन से फिंगरप्रिंट सेंसर की मदद से अपने फोन को अनलॉक करते हैं, आपको फिंगरप्रिंट सेंसर को प्रेस करके रखना है और डायरेक्टली आपको ये सब ऑप्शंस मिल जाएंगे। वैसे होम स्क्रीन पे वन हैंडेड यूसेज को आसान बनाने के लिए भी एक बहुत अच्छा जेस्चर मैं आपको बताता हूं। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके मोर के अंदर जाएंगे, यहाँ पर आपको आइकन पुल डाउन जेस्चर का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको एनेबल रखना है। उसके बाद होम स्क्रीन से आप इस तरीके से एच से स्वाइप कर सकते हैं और सारे आइकन्स इस तरीके से नीचे आ जाएंगे। जिसको भी आपको ओपन करना है, ऐप को आपको ओपन करना है, इस तरीके से उसके ऊपर ड्रॉप कर दीजिए। और भी बहुत सारा होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन आप कर सकते हैं, जिसके आप फोल्डर्स को एनलार्ज कर सकते हैं इस फोन में, जिससे आप एक साथ 9 ऐप्स को इस तरीके से एक्सेस कर पाते हैं, या फिर आपको आइकन्स को कस्टमाइज करना है उसका भी ऑप्शन आपको होम स्क्रीन सेटिंग्स में दिया गया है। एक और बहुत बढ़िया और यूजफुल फीचर आपको बताता हूं जो कि है मल्टी स्क्रीन कनेक्ट का। बेसिकली आप अपने फोन को पीसी या किसी दूसरे realme के डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और डायरेक्टली इस फोन की कॉल्स, मैसेजेस आप दूसरे डिवाइस के ऊपर देख सकते हैं, या फिर अगर आप इस फोन के ऊपर कुछ यूज कर रहे हैं वो आप दूसरे फोन के ऊपर यूज करना कंटिन्यू कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर अगर आप नीचे स्वाइप करके realme ऐप के अंदर जाएंगे, यहाँ पर आपको हार्ट रेट मेजरमेंट का ऑप्शन भी दिया गया है। क्योंकि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है तो उसके ऊपर बस आपको इस तरीके से फिंगर को टैप कर देना है और कुछ सेकंड्स के बाद ही फोन आपको आपका हार्ट रेट इस तरीके से दिखाने लगेगा। बहुत सारे जेस्चर्स का ऑप्शन भी इस फोन में आपको दिया गया है। सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर यहाँ पर आपको जेस्चर्स का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आप स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स एनेबल करके यूज कर सकते हैं, मतलब स्क्रीन जब आपका बंद है तो कुछ ड्रॉ करके कोई एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। कैमरा ओपन कर दीजिए, टॉर्च को ऑन कर दीजिए या फिर म्यूजिक कंट्रोल कर दीजिए। ऐसे ही और भी बहुत सारे जेस्चर्स हैं। वैसे realme ui का एक फीचर जो मुझे सबसे ज्यादा पसंद आता है वो है अडेप्टिव स्लीप का।
सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर यहाँ पर आपको अडेप्टिव स्लीप का ऑप्शन दिया गया है। बेसिकली अगर आप फोन के ऊपर फोटोज देख रहे हैं या फिर कुछ रीड कर रहे हैं, जब आप फोन को टच नहीं कर रहे लेकिन आप चाहते हैं कि फोन की डिस्प्ले बंद ना हो, टाइम आउट ना हो, तो ये अडेप्टिव स्लीप का फीचर आपका हेल्प करता है। जब तक आप फोन की तरफ देख रहे हैं फोन की स्क्रीन बंद नहीं होगी। और इस फोन की एक खास चीज जो मुझे लगी, इसमें आपको सिक्योरिटी और प्राइवेसी के लिए काफी सारे अच्छे features दे रखे हैं। जैसे कि सबसे बढ़िया फीचर दिया गया है स्मार्ट नोटिफिकेशन हाइडिंग का। सेटिंग्स में नोटिफिकेशन के अंदर ये फीचर आपको मिल जाएगा और इसको आपको एनेबल करना पड़ेगा। बेसिकली इस फीचर के लिए फोन जो है फ्रंट कैमरा और फेस डाटा का यूज करता है और जब आप अपने फोन के सामने हैं तभी किसी ऐप की नोटिफिकेशन दिखाएगा। तो अगर आपका फोन किसी दोस्त या स्ट्रेंजर के पास है, उस टाइम अगर कोई नोटिफिकेशन आ जाता है तो वो उस नोटिफिकेशन को नहीं देख पाएंगे। एक और बढ़िया प्राइवेसी का फीचर आपको बताता हूं। सेटिंग्स में सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर अगर आप नीचे स्क्रॉल करके मोर सिक्योरिटी में जाएंगे, यहां पर आपको require password to power off का फीचर मिलेगा। बेसिकली अगर आपका फोन कोई चोरी कर देता है तो वो आपके फोन को पावर ऑफ नहीं कर पाएगा अगर उसको आपके फोन का पासवर्ड नहीं पता। तो अगर आप चाहें तो आप अपना नंबर वगैरह ट्रैक करके लोकेशन की मदद से अपने फोन को ढूंढ सकते हैं। बाकी सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर ही आपको ऐप लॉक, हाइड ऐप्स और प्राइवेट सेफ जैसे ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। किसी भी फाइल या ऐप को आपको हाइड या लॉक करना है वो इनकी मदद से आप कर पाएंगे। और सेटिंग्स में ऐप सेटिंग्स के अंदर आपको ऐप क्लोनर मतलब कि डुअल ऐप्स का ऑप्शन भी दे रखा है। तो अगर आपको किसी भी ऐप के दो अकाउंट अपने फोन में यूज करने हैं वो भी आप यहां से कर सकते हैं और ऑलमोस्ट किसी भी ऐप के लिए फीचर काम करेगा। अब मैं इस फोन को कुछ दिन से यूज कर रहा हूं। मैंने इस फोन के स्पीकर्स वगैरह भी टेस्ट किए हैं। डुअल स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं, साउंड क्वालिटी काफी अच्छी है, जिसका रीजन है कि इसमें आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी दे रखा है। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको डोल्बी एटमॉस का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आप इसको थोड़ा कस्टमाइज भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। वैसे साउंड के रिलेटेड भी एक बहुत जबरदस्त फीचर इस फोन में आपको मिलेगा। सेटिंग्स में अगर आप नीचे realme लैब में जाएंगे तो आपको डुअल मोड ऑडियो का फीचर दिया गया है। इसकी मदद से आप एक वायर्ड ईयरफोन्स और एक वायरलेस ईयरफोन्स दोनों को एक साथ यूज कर सकते हैं। अभी अगर आप देखेंगे तो मैंने एक वायर्ड ईयरफोन्स भी कनेक्ट कर दी है और एक वायरलेस ईयरफोन्स भी कनेक्टेड है और अगर मैं चाहूं तो दोनों को एक साथ एनेबल कर सकता हूं। दोस्तों परफॉर्मेंस के मामले में तो ये फोन बहुत ही तगड़ा है। इसमें आपको स्नैपड्रैगन का सेवन एस जेन टू प्रोसेसर दे रखा है। इस फोन में इसका एंटूटू स्कोर साढ़े छह लाख के करीब आता है। कुछ और फोन्स में मैंने ये प्रोसेसर यूज किया है, उसमें एंटूटू स्कोर छह लाख के ऊपर नहीं जाता, तो इसमें बहुत बढ़िया से ऑप्टिमाइज कर रखा है। अगर आप बीजीएमआई खेलते हैं तो एच डी आर एक्सट्रीम या फिर अल्ट्रा एच डी तक फोर्टी एफ पी एस आप खेल पाएंगे और परफॉर्मेंस बहुत ही तगड़ी आ रही है। वैसे अगर आप गेमिंग करते हैं तो आपके लिए यहाँ पर एक बढ़िया गेमिंग असिस्टेंट भी दिया गया है। यहाँ पर अगर आप चाहें तो प्रो गेमर मोड आप एनेबल कर सकते हैं, जिससे आपको बेटर एफ पी एस मिल जाएगा। उसी के साथ आपको यहाँ पर वॉइस चेंजर का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आप चाहें तो इस तरीके के सिस्टम स्टैट्स आप एनेबल कर सकते हैं।
अब थोड़ा नेटवर्क की बात करूं तो देखो मैंने इस फोन के अंदर जियो और एयरटेल दोनों सिम्स यूज करके देखे हैं। 5G बड़ी अच्छे से काम कर रहा है, 5G का कनेक्टिविटी बहुत अच्छा है इस फोन में और स्पीड वगैरह भी अच्छी आ जाती है। 4G भी अगर आप यूज करते हैं तो 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। वैसे नेटवर्क कनेक्शन और इंटरनेट स्पीड को और बेटर करने के लिए भी एक बढ़िया फीचर आपको बताता हूँ। सेटिंग्स में वाईफाई के अंदर, वाईफाई असिस्टेंट के अंदर आपको डुअल चैनल नेटवर्क एक्सेलरेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आप एनेबल कर दीजिए। इसकी मदद से आप वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों को एक साथ यूज करके बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी दे पाएंगे। और इस फोन में आपको वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट भी दिया गया है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को एनेबल करते हैं तो वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। अब देखो कैमरा तो इस फोन का सबसे बड़ा हाईलाइटिंग पॉइंट है 64 मेगापिक्सल का। इसमें आपको एक पेरिस्कोप कैमरा दिया गया है जो कि 3x जूम वाला है। प्राइमरी कैमरा इसका 50 मेगापिक्सल्स का है और उसके साथ एक अल्ट्रा वाइड कैमरा भी है 8 मेगापिक्सल का, तो कोई फालतू कैमरा यहाँ पर नहीं है। और कैमरा सैंपल्स अगर आप देखेंगे दोस्तों, जबरदस्त क्वालिटी के कैमरा सैंपल्स मुझे मिले। इवन फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल का है, उसकी भी क्वालिटी मुझे बहुत ही बढ़िया लगी। कैमरा ऐप के अंदर एक बढ़िया फीचर आपको पोर्ट्रेट वीडियोस का मिल जाता है। बेसिकली वीडियो के अंदर भी आप इस तरीके से एफ के बटन को प्रेस करके पोर्ट्रेट मोड एनेबल कर सकते हैं। तो अगर आप खुद को कैप्चर कर रहे हैं तो बैकग्राउंड में बढ़िया सा पोर्ट्रेट आ जाता है और ये फ्रंट कैमरा में भी काम करता है। एक और बढ़िया मोड कैमरा ऐप के अंदर आपको स्ट्रीट मोड का मिल जाएगा। वैसे तो यहाँ पर normal zoom in zoom out के ऑप्शंस हैं, लेकिन अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को स्ट्रीट के ऊपर कैप्चर करना चाहते हैं तो उसके ऊपर बस इस तरीके से टैप कर दीजिए और फोन ऑटोमेटिकली उसको बढ़िया से कॉम्पोजिशन बना के आपको दे देता है, जिसको आप कैप्चर कर पाते हैं। ये वाला ऑप्शन है ऑटो जूम का, जिसको आपको एनेबल रखना है। स्लो मोशन वीडियोस अगर आपको कैप्चर करनी है तो मोर के अंदर आपको स्लोमो का ऑप्शन मिल जाएगा। Maximum H D two forty F P S का ऑप्शन है या फिर H D one twenty F P S पे भी आप कर सकते हैं। और नॉर्मल कैमरा और पेरिस्कोप कैमरा दोनों से आप स्लो मोशन कैप्चर कर सकते हैं। मोर के अंदर एक और बढ़िया मोड आपको डुअल व्यू वीडियो मोड दिया गया है। बेसिकली फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों को एक साथ कैप्चर करना है तो इस तरीके से इसको आप एनेबल कर सकते हैं। अगेन थ्री एक्स कैमरा भी आप यूज कर सकते हैं और यहाँ से लेआउट भी चेंज कर सकते हैं। और इतने अच्छे कैमरास हैं तो इस फोन में आपको स्टारी मोड और मून मोड जैसे ऑप्शंस भी मिल जाते हैं, तो आप मून को भी कैप्चर कर सकते हैं। कुछ फोटोज मैंने मून की कैप्चर की थी। बाकी कुछ और इंपॉर्टेंट चीजों की बात करूं दोस्तों तो इसमें आपको 5000 एम एच की बड़ी बैटरी दे रखी है। वेट फिर भी ज्यादा नहीं है, लगभग 196 ग्राम्स के करीब है। और बॉक्स के अंदर आपको 67 वोल्ट का चार्जर भी मिल जाता है, एक ये केस मिल जाता है ट्रांसपेरेंट वाला। बाकी अगर आपको कुछ और जानना है इस फोन के बारे में नीचे कमेंट्स में बता दीजिएगा दोस्तों। वीडियो कैसा लगा जरूर से बताइएगा, लाइक कीजिएगा अगर अच्छा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।